अस्सलामुअलैकुम, welcome to my channel. आज हम आपके साथ शेयर करेंगे बहुत ही मज़ेदार से पाए बनाने की रेसिपी, जो कि बहुत ही सिंपल तरीके से बनाएंगे और ये बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होंगे। आइए देख लेते हैं हम पाए को किस तरह से बनाकर तैयार करते हैं। तो पाया बनाने के लिए सबसे पहले पाया को अच्छी तरह से धोने के बाद हम इसको बॉयल करेंगे और बॉयल करते वक्त इसके अंदर हम एक चम्मच तेल डालेंगे। आप सरसों का तेल या फिर रिफाइंड ऑयल डाल सकते हैं, इससे पाए ओवरफ्लो नहीं होते हैं। और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट और साथ में ही एक छोटी सी प्याज को तीन से चार टुकड़े हमने काट लिए, जिससे कि पाए की अपनी स्मेल पूरी तरह से ख़त्म हो जाती है। अब हम नेक्स्ट इसके अंदर पानी डालेंगे। पानी हमें इतना डालना है कि सारे पाए अच्छी तरह से डूब जाए और जो भी हमें इसके अंदर पानी डालना है वो हम अभी ही डालेंगे। इसके बाद हम पाए में जब ग्रेवी बनाएंगे इसकी तो पानी का अलग से इस्तेमाल नहीं करेंगे। हमने इसमें अभी दो चम्मच नमक भी डाला था और अब इसकी लेट को लगा करके हम इसे अच्छी तरह से बॉयल कर लेंगे। एक हाई विसल देंगे और 45 मिनट तक हम लो फ्लेम पर अच्छी तरह से पाए को बॉयल कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स के 45 मिनट के बाद हमने फ्लेम को ऑफ कर दिया था और पाए बहुत ही अच्छी तरह से बॉयल हो गए। तो नेक्स्ट हमें इसकी ग्रेवी तैयार करनी है। इसकी ग्रेवी बनाने के लिए हमने सबसे पहले यहाँ पर वेसल में ऑयल डाल दिया। हमने एक कप ऑयल का इस्तेमाल किया, बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि पाए में अपना भी ऑयल रहता है। अब तेल की गर्म होती है, इसके अंदर दो तेज़पत्ता, एक दालचीनी, एक बड़ी इलायची और तीन से चार लौंग डालकर हल्का सा इसको क्रैकल कर लेंगे।
और इसके साथ ही हम इसके अंदर चार मीडियम साइज़ की प्याज को छलने में काटा है, वो हम इसके अंदर डाल देंगे। अब हमें प्याज को इतना फ्राई करना है कि प्याज का कलर पूरा अच्छी तरह से बदल जाए, गोल्डन सा जाए, तब तक हम प्याज को फ्राई कर लेंगे।
तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, प्याज गोल्डन सी फ्राई हो चुकी है। अब इसके बाद हम डाल देंगे इसके अंदर पाँच से छः चम्मच भर के लहसुन अदरक का पेस्ट। जब पाए हम बनाते हैं तो लहसुन अदरक का पेस्ट थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में जाता है, तो ये हमने छः चम्मच लिया हुआ है लहसुन अदरक का पेस्ट। हमने इसको डालने के बाद फ्लेम को मीडियम कर लेना है और मीडियम फ्लेम पर यहाँ पर सबसे पहले लहसुन अदरक को अच्छी तरह से भून लेना है कि इसका जो कच्चापन होता है पूरी तरह से निकल जाए। चार से पाँच मिनट भूनने पे अच्छी तरह से लहसुन अदरक का कच्चापन ख़त्म हो गया है। उसके बाद हम इसके अंदर दो चम्मच भर के पिसी हुई हल्दी का पाउडर और चार चम्मच पिसी हुई धनिया का पाउडर डालेंगे। पाए में धनिया और हल्दी का थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में इस्तेमाल होता है, तो ये हमने चार चम्मच पिसी हुई धनिया डाली है। अब क्योंकि यहाँ पर हमने यहाँ पर सूखे पाउडर मसाले लिए तो इसको भूनने के लिए हमें पानी चाहिए होगा। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, जब भी आपको इस मसाले को भूनने के लिए पानी चाहिए तो आप पानी का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। आप पाए का जो सूप होगा वो डाल देंगे और मसाले को भूनते जाएंगे। आपको जितना भी पानी चाहिए आप पानी की जगह पर पाए का सूप लेकर मसाले को अच्छी तरह से भून लेंगे। हमें यहाँ पर मसाले को इतना भूनना है कि मसाले में ऑयल सरफेस पे निकल के बाहर आ जाए, तब तक हम इसे भूनेंगे। और टोटल इस मसाले को भूनते हुए दस से बारह मिनट धीमी आंच पर लगेंगे। यहाँ पर इस मसाले को भूनने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, धीमी आंच पर भूनिएगा, जिससे कि अच्छी तरह से इन मसालों में भुनाई हो जाए और सारे मसालों का जो कच्चापन होता है पूरी तरह से निकल जाए।
इन मसालों को भूनते वक्त हमने इसके अंदर एक ग्लास सूप का इस्तेमाल किया था। फ्रेंड्स, अगर आपको चाहिए लखनऊ की ऑथेंटिक पाया निहारी की रेसिपी जो कि बावर्ची ने खुद बनाकर तैयार की है, मेरे चैनल पर पहले से अपलोड है, जिसे आप देखकर घर में पाया निहारी बनाकर तैयार कर सकते हैं। अभी तक हमने इसमें पिसी हुई लाल मिर्च का पाउडर नहीं डाला था, तो हम इसके अंदर एक चम्मच भर के पिसी हुई लाल मिर्च का पाउडर डाल रहे हैं। इसको मिला देंगे और इसको भी भूनते रहेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर इन मसालों को भूनते हुए पंद्रह मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि ऑयल सरफेस पर निकल के आ रहा है, यानी कि सारे जो मसाले थे अच्छी तरह से भुन चुके हैं। तो बस अब यहाँ पर आपने जो पाए को बॉयल करके रखा है, सारे पाए आप इसके अंदर ट्रांसफ़र कर देंगे। जब भी आप पाए को बनाइए तो पाए में अलग से पानी मत डाला करिए, वरना फिर पाए और पानी अलग अलग हो जाते हैं। इसलिए जो भी आपको पानी डालना हो, जब आप पाए को बॉयल करें तो पाए को बॉयल करते वक्त उसके सूप में ही सारा पानी आप डाल लिया करिए। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, हमने सारे पाए पहले निकाल के डाल दिए हैं। इसके बाद जो सूप था वो सारा सूप हम इसके अंदर डाल देंगे। अब यहाँ पर सारा सूप और पाए डालने के बाद हम अच्छी तरह से इन मसालों के साथ इन पाया और सूप को मिला लेंगे। आपको यहाँ पर फ्लेम को मीडियम करना है और मीडियम फ्लेम पर यहाँ पर इसको अच्छी तरह से हम पहले पकाएंगे खोल करके। जब ये थोड़ा सा पक जाएगा उसके बाद हम इसके अंदर कुछ पाउडर मसाले ऐड करेंगे जो कि हमें लास्ट में डालने हैं, लेकिन अभी हमें पहले इसको थोड़ा सा पका लेना है, जिससे कि यहाँ पर जो सूप, पाया और जो मसाले हैं अच्छी तरह से मिलजुल जाएं। हमने यहाँ पर पाए में कुछ अच्छे खुशबू के मसाले इस्तेमाल करने हैं, जिसमें हमने इसके अंदर सबसे पहले आपको एक बड़ा फूल जावित्री का लेना है और सात से आठ छोटी इलायची लेनी है। इसको आप अच्छी तरह से पीस लेंगे और पीसने के बाद हम इसको डालेंगे। ये आपको लास्ट में डालना है। लास्ट में डालने से क्या होता है कि जो खुशबू के मसाले होते हैं इनकी खुशबू मेंटेन रहती है। अब इसके साथ ही हम इसके अंदर एक चम्मच किसी भी ब्रांड का आप गरम मसाला पाउडर इस्तेमाल कर सकते हैं। बस हमने यहाँ पर जो ये खुशबू के मसाले और गरम मसाला डाला है, इसको भी अच्छी तरह से पाए में मिला ले रहे हैं। अब आगे आप यहाँ पर हमको आँच को एकदम धीमा करना है और धीमी आंच पर चार से पाँच मिनट तक हम इसे पका लेंगे। अब सबसे लास्ट में आपको पाए में अच्छे से टेस्ट के लिए इसमें आप बारीक कटा हुआ धनिया भी डाल सकते हैं और यहाँ पर हरी मिर्च डालेंगे। हरी मिर्च को हमने थोड़ा मोटा मोटा काट के डाला है जिससे कि ये मुंह में ना आए। लास्ट में जब आप हरी मिर्च को डालते हैं तो हरी मिर्च का एक अपना फ्लेवर इस पाए में रहता है जो कि बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है। अब हमें आँच को एकदम धीमा ही रखना है और धीमी आंच पर हम इसे दस मिनट तक पका लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, दस मिनट के बाद हम दिखाते हैं आपको फाइनल एंड रिज़ल्ट। तो ये है आज की हमारे ज़बरदस्त पाए की रेसिपी, जिसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, बहुत ही अच्छा टेस्ट भी है, साथ में इसका जो लुक है बहुत ही ज़बरदस्त है। तो फ्रेंड्स, आप एक बार इस तरह से पाए को ट्राई कीजिए और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपके पाए कैसे बने हैं। Thank you so much.